जय हिंद दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं mp forest एग्जाम 2022, MP SI एग्जाम 2022 और ग्रुप टू और ग्रुप फोर एग्जाम के लिए MP GK का पार्ट वन, जिसमें आज हम मध्यप्रदेश के प्राचीन इतिहास से रिलेटेड प्रश्न देखने वाले हैं जो आप लोगों के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। यहाँ पर फर्स्ट Question पूछा गया है, मध्यप्रदेश के अतीत का उद्भव किस काल से माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है प्रागैतिहासिक काल से मध्यप्रदेश के अतीत का उद्भव माना जाता है। और प्रागैतिहासिक काल ऐसे काल को कहते हैं जिसमें मनुष्यों ने घटनाओं का कोई भी लिखित विवरण नहीं किया है, अर्थात जिस काल में लिपि लिखने की जो कला है इसका विकास नहीं हुआ था और मनुष्यों ने उस काल का कोई भी लिखित विवरण नहीं किया है, ऐसे काल को प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Question की ओर। नेक्स्ट Question आप लोगों से पूछा गया है, किस नदी घाटी से सर्वाधिक पाषाणकालीन स्थल एवं उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है नर्मदा नदी घाटी से। नर्मदा नदी घाटी से सर्वाधिक पाषाणकालीन स्थल एवं उपकरण प्राप्त हुए हैं। नर्मदा सोन नदी घाटी राज्य का सबसे निचला भूभाग है। तो आप लोगों से एक Question यहाँ एक्स्ट्रा पूछा जा सकता है, चार ऑप्शन देकर कि राज्य का जो सबसे निचला भूभाग है वह कौन सा है, तो वहां आपको ऑप्शन में नजर आएगा नर्मदा सोन नदी घाटी जो है यह राज्य का सबसे निचला भूभाग है। आगे बढ़ते हैं और अगर नर्मदा नदी की बात कर ली जाए तो नर्मदा नदी का उद्गम जो है यह अमरकंटक से होता है, यह पश्चिम दिशा की ओर बहती है। तो यहाँ पर दो Question आप लोगों से बनते हैं और तीसरा Question कि यह खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। तो इस दो लाइन से आपके तीन प्रश्न बनते हैं। पहला Question पूछा जा सकता है नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, तो आपका आंसर होगा अमरकंटक से। दूसरा Question पूछा जा सकता है नर्मदा नदी किस दिशा में बहती है, तो आपका आंसर होगा पश्चिम दिशा में। और तीसरा Question आप लोगों से पूछा जा सकता है कि नर्मदा नदी का जो आखिरी स्थल है जहां पर नर्मदा नदी जाकर गिरती है तो वह, या फिर आपसे कह सकते हैं कि नर्मदा नदी का जो मुहाना है वह कहाँ है, तो आपका आंसर होगा खंबात की खाड़ी अरब सागर में। अब नर्मदा नदी की बात की जाए तो नर्मदा नदी की मध्यप्रदेश में लंबाई है दस सतहत्तर किलोमीटर, एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर और इसकी टोटल लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर। इसे मध्यप्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। नेक्स्ट Question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट Question में पूछा गया है मध्यप्रदेश की किस नदी घाटी से स्तनधारी पशुओं के जीवाश्म प्राप्त हुए हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए नर्मदा नदी घाटी। मध्यप्रदेश की नर्मदा नदी घाटी से स्तनधारी पशुओं के जीवाश्म प्राप्त हुए हैं और यह जो जीवाश्म है यह अमरकंटक से लेकर होशंगाबाद जिलों के बीच में प्राप्त हुए हैं। और नर्मदा नदी के बारे में तो मैं आपको बता ही चुका हूं और बाकी डिटेल आप यहां से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट Question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट Question में आप लोगों से पूछा गया है मध्य प्रदेश के किस जिले से मानव जीवाश्म मानव खोपड़ी प्राप्त हुए हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है सीहोर जिले के हथनोरा से। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के हथनोरा से मानव जीवाश्म अर्थात मानव खोपड़ी प्राप्त हुई है। यह अब तक भारत में प्राप्त मानव अवशेषों में सबसे प्राचीनतम है और इसका नाम नर्मदा मानव रखा गया है। तो एक क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ से एक्स्ट्रा बनता है कि मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी से प्राप्त मानव जीवाश्म अर्थात मानव खोपड़ी का जो नाम है वह क्या रखा गया है? तो आंसर होगा नर्मदा मानव। और यह कहाँ से खोजा गया है? सीहोर जिले के हथनोरा से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा आपको जो याद रखना है वह एक्स्ट्रा फैक्ट है कि सीहोर जिले के सलकनपुर में ही बिजासन माता मंदिर स्थित है और यहाँ पर सलकनपुर का मेला भी लगता है। और यह क्वेश्चन जो सलकनपुर का मेला वाला क्वेश्चन है, यह कांस्टेबल एग्जाम 2022 में जो एग्जाम कंडक्ट कराई गई उसमें पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश के किस जिले से पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वह है नरसिंहपुर। मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले से पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त हुए हैं। नरसिंहपुर जिले में शक्कर नदी पर चिंकी परियोजना प्रस्तावित है। तो यह क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश के नरसिंहपुर जिले में किस नदी पर चिंकी परियोजना पर प्रस्तावित है, तो आंसर होगा शक्कर नदी पर। और जो शक्कर नदी है यह नर्मदा की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बाघ गुफाएं किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है धार जिले में। बाघ की गुफाएं धार जिले में स्थित है और यह जो गुफाएं हैं यह बाघिन नदी के तट पर स्थित हैं, इसलिए इनका नाम बाघ की गुफाएं रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, चचाई जलप्रपात तथा गोविंदगढ़ तालाब किस जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा रीवा जिले में। चचाई जलप्रपात एवं गोविंदगढ़ तालाब रीवा जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, भीमबेटका के शैलाश्रय किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है रायसेन जिले में। भीमबेटका की जो गुफाएं हैं या शैलाश्रय हैं यह रायसेन जिले में स्थित है। भीमबेटका की खोज विष्णु श्रीधर वाकणकर ने की थी। यह आपको अच्छे से याद रखना है क्योंकि यह वाला जो क्वेश्चन है कांस्टेबल एग्जाम 2020, जिसका एग्जाम 2022 में कंडक्ट कराए गए, इसमें दो शिफ्टों में पूछा गया था कि भीमबेटका की खोज किसने की थी, तो पूछा गया था विष्णु श्रीधर वाकणकर ने। और दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि विष्णु श्रीधर वाकणकर ने किस स्थान की खोज की थी, तो ऑप्शन में भीमबेटका था। तो यह दो तरीकों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया था, भीमबेटका के शैलाश्रयों के चित्रों में किन रंगों का प्रयोग किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है लाल व सफेद रंगों का प्रयोग किया गया है। भीमबेटका के शैलाश्रयों में लाल व सफेद रंगों का प्रयोग किया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट Question पूछा गया है, मध्य प्रदेश में मामा भांजा शिलाश्रय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है पचमढ़ी में। मध्य प्रदेश में मामा भांजा शिलाश्रय पचमढ़ी में स्थित है और पचमढ़ी जो है यह होशंगाबाद जिले में स्थित है और पचमढ़ी मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Question की ओर। नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश में ताम्र पाषाण संस्कृति का प्रमुख स्थल कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है कायथा। मध्य प्रदेश में ताम्र पाषाण संस्कृति का प्रमुख स्थल कायथा है और यह जो कायथा है यह काली सिंध नदी के तट पर स्थित है। यह Question जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हर एग्जाम में पूछा जाता है। कांस्टेबल एग्जाम 2022 में भी पूछा गया कि मध्य प्रदेश के किस स्थान जो स्थान है वह ताम्रपाषाण युग से संबंधित था, तो आंसर होगा कायथा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Question की ओर। नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया है, इतिहास में किस नदी का वर्णन रेवोत्तर के रूप में किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है नर्मदा नदी का। देखिए यहाँ पर आप लोगों से Question पूछा जाता सिंपल सा कि किस नदी का वर्णन रेवा के रूप में किया गया है, तो आंसर होगा आपका नर्मदा नदी का और रेवोत्तर के रूप में मध्य प्रदेश का वर्णन किया गया है। यह आपको अच्छे समझना है। देखिए इतिहास में किस नदी का वर्णन रेवा के रूप में किया गया है, तो आंसर होगा नर्मदा नदी का। और यदि आपसे पूछा जाए कि इतिहास में रेवोत्तर के रूप में किसका वर्णन किया गया है, तो आपका आंसर होगा मध्य प्रदेश का। मतलब रेवा के उत्तर में, नर्मदा नदी के उत्तर में जो राज्य है वह कौन सा है? मध्य प्रदेश है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Question की ओर। नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया था, मानधाता नगरी की स्थापना किसने की थी? अब देखिए मानधाता का जो मूल नाम वर्तमान समय में है वह क्या है? खंडवा है। तो मानधाता अर्थात खंडवा नगरी की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मुचकुंद ने। यह जो है इक्ष्वाकु वंश के राजा थे मुचकुंद और इन्होंने ही मानधाता खंडवा नगरी की स्थापना की थी। खंडवा जिले के ओमकारेश्वर में ओमकारेश्वर ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग भी स्थित है। यह आपको अच्छे से याद रखना है। और यह मानधाता जो कि वर्तमान में खंडवा के नाम से जाना जाता है, इसे आप अच्छे से याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Question की ओर। नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया था, मानधाता नगरी का जो नाम माहिष्मती किसने रखा? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर यहाँ पर राजा माहिष्मत ने। मानधाता नगरी का नाम माहिष्मत राजा माहिष्मत ने रखा था, माहिष्मती के रूप में इसका नाम चेंज किया था। और राजा माहिष्मत जो हैं या हेहेई वंश के शासक थे। नेक्स्ट Question यहाँ पर पूछा गया था, हेहे वंश का महाप्रतापी राजा कौन था? आंसर होगा कार्तवीर्य अर्जुन जो है यह हेहे वंश का महाप्रतापी राजा था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, पुराणों में किस क्षेत्र को कारुस या कुरुस देश के नाम से जाना जाता था? तो आंसर होगा बघेलखंड को। पुराणों में बघेलखंड को कारुस या कुरुस देश के नाम से जाना जाता था और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह राज्य का सबसे छोटा पठार है वर्तमान समय की अगर बात की जाए मध्य प्रदेश राज्य की। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो इससे रिलेटेड और भी फैक्ट यहाँ देख लेते हैं। बेतवा नदी को बुंदेलखंड की जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है और बेतवा नदी जो है, देखिए यहाँ पर पूछा जा सकता है कि बुंदेलखंड की जीवन रेखा के नाम से किसे जाना जाता है, आपका आंसर होगा बेतवा नदी को। और बेतवा नदी को प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आप लोगों को MP GK की 1250 प्लस बेस्ट क्वेश्चंस की pdf फाइल चाहिए, जिसमें से सारे के सारे question MP police constable exam 2022 में जो एग्जाम कंडक्ट कराई गई इसमें पूछे गए थे, और आपके आने वाले MP forest exam, MP SI exam और ग्रुप टू ग्रुप फोर एग्जाम के लिए भी जितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे MP GK से इसी pdf से पूछे जाने वाले हैं। तो यदि आप लोग यह pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो pdf की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, वहां पर क्लिक करके आप इस pdf को जरूर डाउनलोड करें ताकि आप लोगों का MP GK वाला भाग बिल्कुल कंप्लीट हो सके और आप लोग अच्छे नंबर स्कोर कर सके एग्जाम में। तो देखिए यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट आप लोगों से पूछे जाते हैं जो कि एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है कि चंबल नदी का पूर्व नाम क्या था, तो आंसर होगा चर्मावती। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है बेतवा नदी का पूर्व नाम क्या था, तो आपका जो आंसर है वह है बेत्रवती। और पूछा जा सकता है केन नदी का पूर्व नाम क्या था, तो सुक्तिमती। तीनों नदी के पूर्व नाम आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, अच्छे से याद रखेंगे। चंबल का पूर्व नाम चर्मावती, बेतवा का पूर्व नाम बेत्रवती और केन नदी का पूर्व नाम सुक्तिमती। दो तो एक जैसे दिख रहे हैं लेकिन तीसरा आपको याद करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, बुंदेलखंड के दतिया जिले का नाम महाभारत के किस कुख्यात दैत्य के नाम पर रखा गया है? तो राइट आंसर होगा दंत वक्र। बुंदेलखंड के दतिया जिले का जो नाम है यह महाभारत के कुख्यात दैत्य दंतवक्र के नाम पर रखा गया है। दंतवक्र को भगवान श्री कृष्ण ने पराजित किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, बौद्ध ग्रंथ के अनुसार 16 महाजनपदों में से कौन सी दो मध्य प्रदेश में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है अवंती। 16 महाजनपदों में से दो मध्य वर्तमान जो मध्य प्रदेश राज्य है इसके अंतर्गत आती थी। पहले आती थी अवंती जिसका नाम राजधानी थी उज्जैनी, और दूसरी थी चेदी महाजनपद जिसकी राजधानी थी सुक्तिमती। तो दोनों ही आपको याद रखना है। पहली कौन सी आती थी महाजनपद मध्य प्रदेश राज्य के अंतर्गत, तो अवंती, और यह थी राजधानी इसकी उज्जैनी, और दूसरी थी चेदी जिसकी राजधानी थी सुक्तिमती। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, उत्तरी अवंती की राजधानी कौन सी थी? देखिए, अब अवंती महाजनपद का भाग था मध्य प्रदेश, यह हमने जान लिया, जिसकी राजधानी थी उज्जैनी। लेकिन अवंती महाजनपद के भी दो भाग, एक तो उत्तरी अवंती अवंती और दूसरा दक्षिणी अवंती। तो यहाँ पर इन दोनों के आपसी राजधानियां पूछी गई है। उत्तरी अवंती की राजधानी थी उज्जैनी और दक्षिणी अवंती की राजधानी थी माहिष्मती। और माहिष्मती किसका नाम बदलकर रखा गया था? मानधाता का। और मानधाता वर्तमान में क्या है? खंडवा। तो खंडवा और खरगोन जिले जो है यह माहिष्मती राज्य के अंतर्गत आते थे। तो दक्षिण अवंती की जो राजधानी है वह क्या थी? माहिष्मती। और उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैनी। और इन दोनों के मध्य जो है बेतवा नदी प्रवाहित होती थी। तो यह क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया कांस्टेबल एग्जाम 2022 में और mp forest एग्जाम 2017 में और साथ ही MP SI एग्जाम 2017 में। यहां से क्वेश्चन पूछा गया था कि उत्तरी अवंती और दक्षिणी अवंती के बीच कौन सी नदी प्रवाहित होती थी? तो आपका आंसर होगा बेतवा नदी या बेत्रवती नदी, जिसे प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी है जिसका आंसर आप लोगों को मुझे बताना है। तो यहां पर आप लोगों से पूछा गया है किस नगर का बौद्धकालीन नाम अच्युतगामी अथवा अच्युतगामिनी था। यदि आप हमारे वीडियोस डेली देखते हैं और इससे पहले भी आप लोगों ने हमारी क्लासेस देखी होंगी तो आप लोग इसका आंसर जरूर कमेंट कर पाएंगे। तो दोस्तों, यदि आप लोगों को MP GK की 1250 प्लस बेस्ट GK की pdf फाइल डाउनलोड करना है तो चैनल की प्लेलिस्ट चेक करें या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप लोग mp forest एग्जाम 2022 की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही MP SI एग्जाम और ग्रुप टू ग्रुप फोर की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के लिए फॉरेस्ट एग्जाम के लिए daily MP GK science, maths, reasoning और आप लोगों के लिए करंट अफेयर की क्लासेस भी स्टार्ट कर दी गई है। साथ ही हिंदी इंग्लिश की क्लासेस भी जल्द ही स्टार्ट कर दी जाएगी। तो यदि आप लोगों को mp forest एग्जाम क्रैक करना है और सर्विस लेनी है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। जय हिंद दोस्तों।